कई बार कुछ ऐसी चीज़ें हो जाती हैं जिस पर विश्वास नहीं किया जा सकता। ऐसी ही खबर आज लखनऊ से। किसी को पता भी नहीं था कि नवाबों का शहर कभी समुंदर भी बन सकता है। जी हाँ, उत्तर प्रदेश के लखनऊ की हालत कुछ ऐसी है कि सब कुछ जलमग्न हो गया है। आम से लेकर खास तक सबके घरों में पानी ही पानी। आइए तस्वीरें देखिए और आप भी सोचिए कि ये वही लखनऊ है जिसको नज़ाकत और नफासत के लिए जाना जाता है। उत्तर प्रदेश की राजधानी में बीती रात से लगातार हो रही बारिश ने हाहाकार मचा दिया। शहर की मुख्य सड़कें तालाब बन चुकी हैं और आम लोगों से लेकर वीआईपी लोगों के घर तक पानी भर चुका है। दुकानें बारिश के पानी में डूब गई हैं, सामान खराब हो रहे हैं। वहीं अब ये तस्वीर देखिए, नवाबों के शहर लखनऊ में भारी बारिश के बाद लोगों का घर से बाहर निकलना मुश्किल हो गया है। जगह जगह सड़कों पर पेड़ गिर गए हैं। आप तस्वीरें देखकर इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये कोई नदी और नाला नहीं, बल्कि ये तो लखनऊ की वीआईपी सड़क है। ऐसे पेड़ों की चपेट में आने की वजह से कई गाड़ियां भी बर्बाद हो गई हैं। ये तो सिर्फ एक तस्वीर है, लखनऊ में जाने कितनी ऐसी तस्वीरें आपको दिख जाएंगी। अब ये हाल देखिए, मंत्रियों और कई अन्य चर्चित लोगों के घरों के जलमग्न होने के बाद से जिला प्रशासन ने लोगों को बहुत ज़रूरी होने पर ही घर से निकलने की हिदायत दी है, यानी कि अब यहाँ अलर्ट भी जारी हो गया है। अब अगली तस्वीर देखिए, बता दें कि लगातार हो रही बारिश की वजह से लखनऊ में बीएसपी के महासचिव सतीश चंद्र मिश्रा के आवास में पानी भर गया है। ये वही सतीश चंद्र मिश्रा हैं जिन्हें मायावती का सबसे खास माना जाता है और कहते हैं कि दो बार मायावती को मुख्यमंत्री बनाने में इन्हीं का हाथ था। इतना ही नहीं, जालीबाग जैसे पॉश और वीवीआईपी इलाके में कई मंत्रियों के घर में बारिश का पानी घुस चुका है। है ना मज़ेदार खबर, क्योंकि यही वो नीति नियंता हैं जो अपने प्रदेश की हालत सुधारने की बात करते हैं। जरा आप इनके घरों की ही हालत देख लीजिए। अब अगली तस्वीर देखिए, भारी बारिश की वजह से लखनऊ शहर के कई इलाकों में घंटों से बिजली नहीं है, जिससे आम लोगों को भारी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। राज्य में अब तक कई लोगों की मौत इस बारिश की वजह से हो चुकी है, पर सरकार को क्या है, क्योंकि उसने तो अपनी तैयारी ही नहीं की है। अब ये देखिए, ये कहीं दूर की तस्वीर नहीं बल्कि लखनऊ का सबसे वीआईपी इलाका हजरतगंज की बात कर रहे हैं। हजरतगंज के बालू अड्डे पार्क रोड विधानसभा मार्ग पर भी जलभराव हो गया है और देखिए गाड़ियां पूरी डूब चुकी हैं और गाड़ियां सड़कों पर चलने की जगह तैर रही हैं, जो जोरदार बारिश की वजह से सड़कें पानी से लबालब भर गई हैं। ये एक दिन की बारिश की करामात है, वो भी तब जब पूरी रात बारिश हुई थी। अब जरा इस तस्वीर को भी देख लीजिए। लखनऊ में भारी बारिश के बाद जलजमाव ने नगर निगम के सभी दावों की पोल खोल दी। लखनऊ के डीएम अभिषेक प्रकाश ने लोगों को निर्देश दिया है कि जब तक जरूरी काम न हो तब तक घर से बाहर न निकलें। पहले कोरोना ने कैद किया और अब लगता है कि पानी इन्हें कैद कर देगा। इसके अलावा लोगों से भीड़ भाड़ वाले और ट्रैफिक वाली सड़कों पर जाने और बिजली के खंभों से बचकर रहने की अपील की गई है, क्योंकि पानी तो मारेगा ही मारेगा, कहीं बिजली ने पकड़ लिया तो आप बच नहीं सकते हैं। यानी कि सब कुछ अब आपके भरोसे है। तो आप ध्यान रखिए कि सड़क से गुजर रहे हैं तो पानी से भी बचिए और बिजली से भी बचिए। पता नहीं कौन सा तार कहाँ पानी में पड़ा हो और किसका काल बन के आ जाए। तो ये बात सिर्फ लखनऊ के लिए लागू नहीं होती, बल्कि उत्तर प्रदेश में बड़ी ही भयावह स्थिति है। ऐसे में अगर आप किसी भी शहर में रहते हैं और वहाँ बारिश हो रही है तो सावधान हो जाइए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसी तमाम खबरें हम आपको देते रहेंगे जो आपका नॉलेज भी बढ़ाएंगी और आपको एंटरटेन भी करेंगी।